बॉलवुड के गलियारों से एक बार फिर राजनीती से जूड़ी खबरों का आना तेज हो गया है सलमान खान के चुनाव में उतरने की खबर आते ही राजनितिक गलियारों में हलचल मची हुई है कॉंग्रेस प्रदेश सची राकेश यादव ने कहा था कि हमारी पार्टी में सलमान खान के नाम को लेकर बातची चल रही है जिसके बाद बॉलिवुट से लेकर राजनीती जगत में ये सवाल खड़ा हो गया है कि सलमान आखिरकार कॉंग्रेस से ही चुनाव क्यूं लड़ेंगे खबरों के मताबिक कॉंग्रेस पार्टी इंदोर लोगसभा सीच से लगातार चुनकर आ रही लोगसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन के सामने भाईजान को खड़ा कर सकती है माना जा रहा है कि सलमान खान का युवाओं के बीच काफी जादा क्रेज है वहीं लोगों का ये भी मानना है कि अगर सलमान इंदोर से चुनाव लड़ते हैं और जीतते हैं तो यहां के युवाओं को सिने जगत में दाखिल होने का अच्छा मौका मिल सकता है सलमान के यहां से जीतने की पूरी पूरी आशंका है